Hello students, welcome back to this channel. इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करेंगे Exercise 1.1 से। चैप्टर का नेम है Knowing Our Numbers. क्वेश्चन हमने लिया है सिक्स क्लास की PSEB textbook से। Arrange the numbers in ascending order. So यहाँ पर हमें कुछ नंबर्स दिए हैं, इनको हमने असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। असेंडिंग ऑर्डर का क्या मतलब होता है कि सबसे पहले आपने लिखना है सबसे छोटा नंबर, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा एंड सबसे एंड में आएगा सबसे बड़ा नंबर। सो, जब हमने नंबर्स को कंपेयर करना होता है तो फर्स्ट स्टेप क्या होता है, गिवन नंबर्स के नंबर ऑफ डिजिट्स को काउंट करो। सो, यहाँ पर है one two three four, four digits, one two three four, four digits, one two three four, four digits, one two three four, four digits. So यहाँ पर गिवन नंबर्स के नंबर ऑफ डिजिट्स तो हैं इक्वल। अब हम कंपैरिजन का नेक्स्ट स्टेप करेंगे। उसमें हमने क्या करना होता है, गिवन नंबर्स के जो लेफ्ट मोस्ट साइड वाले डिजिट्स होते हैं उनको आपस में कंपेयर करना होता है। सो लेफ्ट हैंड साइड से हम डिजिट्स को वन बाय वन कंपेयर करना स्टार्ट करेंगे एंड राइट हैंड साइड की तरफ कंपेयर करते जाएंगे जब तक कि हमें सबसे छोटा नंबर नहीं मिल जाता। सो, यहाँ पर लेफ्ट मोस्ट साइड पर है सिक्स, यहाँ पर है सिक्स, यहाँ पर है फाइव, यहाँ पर है थ्री। सो इन चारों डिजिट्स में से सबसे छोटा डिजिट है थ्री। सो that means ये वाला नंबर है सबसे छोटा नंबर। सो असेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले नंबर आएगा थ्री नाइन फाइव थ्री। अब इस नंबर को छोड़ दो क्योंकि इस नंबर को तो हम ऑलरेडी लिख चुके हैं। बाकी के तीनों नंबर्स में से देखो कि छोटा नंबर कौन सा है। अब इन तीनों नंबर्स में लेफ्ट मोस्ट साइड के डिजिट्स क्या हैं, six, six and five. So five six से छोटा है। सो इन तीनों नंबर्स में से छोटा नंबर कौन सा है, five two three one. So ये आ जाएगा यहाँ पर नेक्स्ट नंबर। अब इस नंबर को भी छोड़ दो, ये वाले दो नंबर्स बचे। इन दोनों नंबर्स को फर्दर कंपेयर करो। यहाँ पर लेफ्ट मोस्ट साइड वाला डिजिट तो इक्वल है सिक्स एंड सिक्स, तो हम नेक्स्ट डिजिट को कंपेयर करेंगे। यहाँ पर है जीरो, यहाँ पर है जीरो, ये भी इक्वल है। अब हम नेक्स्ट वाला डिजिट कंपेयर करेंगे। यहाँ पर है एट, यहाँ पर है नाइन। सो एट नाइन से छोटा है, सो थर्ड नंबर पे आ जाएगा ये वाला number six zero eight nine and end में आ जाएगा सिक्स जीरो नाइन एट। सो इस तरह से आप गिवन नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर सकते हो। ओके, बी पार्ट में ये वाले फोर नंबर्स दिए हैं। पहले तो इन सभी नंबर्स के नंबर ऑफ डिजिट्स को काउंट कर लो। One two three four five, one two three four, one two three four five.
वन टू थ्री फोर। अब यहाँ पर दो नंबर्स के हैं फोर डिजिट्स। सो जिन नंबर्स के फोर फोर डिजिट्स हैं वो फाइव डिजिट्स वाले नंबर से छोटे हैं। सो सबसे पहले हम इस नंबर को एंड इस नंबर को कंपेयर करेंगे एंड इन दोनों नंबर्स में जो छोटा नंबर होगा वो आएगा सबसे छोटा नंबर। तो उसके लिए हम पहले इन दोनों नंबर्स के लेफ्ट मोस्ट डिजिट्स को कंपेयर करते हैं, क्योंकि इन दोनों नंबर्स के नंबर ऑफ डिजिट्स तो इक्वल हैं, ठीक है। सो यहाँ पर लेफ्ट मोस्ट डिजिट है सिक्स, यहाँ पर लेफ्ट मोस्ट डिजिट है सेवन। सो सिक्स सेवन से छोटा है, सो सबसे छोटा नंबर आएगा ये वाला सिक्स जीरो सेवन थ्री। अब जो दूसरा छोटा नंबर आएगा वो आएगा ये वाला नंबर सेवन थ्री नाइन टू। सो अब फोर डिजिट वाले तो हमने दोनों नंबर लिख लिए, अब हमने कंपेयर करने हैं फाइव डिजिट्स वाले नंबर्स। सो यहाँ पर भी हम पहले लेफ्ट मोस्ट वाला डिजिट कंपेयर करेंगे। यहाँ पर है फोर, यहाँ पर है फाइव। सो फोर फाइव से छोटा है, सो थर्ड नंबर पे आएगा ये वाला number four nine nine zero five and last में आएगा five eight nine zero four. So ये आ गया असेंडिंग ऑर्डर। सो इस तरीके से आप गिवन नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर सकते हो। सी पार्ट में ये वाले चार नंबर्स दिए हैं, तो पहले इन चारों नंबर्स के नंबर ऑफ डिजिट्स को काउंट कर लो। One two three four, one two three four five, one two three four five, one two three four five. अब यहाँ पर तीन नंबर्स के हैं फाइव डिजिट्स, एक नंबर के हैं फोर डिजिट्स। सो जिस नंबर के सबसे कम डिजिट्स हैं वो आएगा सबसे छोटा नंबर। सो ये है सबसे छोटा नंबर। सो असेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले हम लिखेंगे नाइन एट जीरो वन। अब हम कंपेयर करेंगे ये बचे हुए तीन नंबर्स। सो पहले हम कंपेयर करेंगे लेफ्ट मोस्ट डिजिट, यहाँ पर है टू, यहाँ पर है थ्री, यहाँ पर है थ्री। सो टू थ्री से छोटा है, सो नेक्स्ट नंबर आएगा असेंडिंग ऑर्डर में ये वाला टू फाइव सेवन फाइव वन। अब इन दोनों नंबर्स को छोड़ दो, इन दोनों नंबर्स को कंपेयर करो। अब यहाँ पर लेफ्ट मोस्ट डिजिट तो इक्वल है, अब हम कंपेयर करेंगे नेक्स्ट डिजिट, यहाँ पर है सिक्स, यहाँ पर है एट। सो सिक्स एट से छोटा है, तो थर्ड नंबर पे आएगा ये वाला number three six five zero one and last में आएगा three eight eight zero two. So this was question number two. In the coming videos we will solve more questions. Thanks for watching. Take care.